नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आपसे मैं आशा करता हूँ आपसे बहुत अच्छे से होंगे पैस भी शर्माट टैक्रूशंब चैनल में आप सबकाईग वाप फिर से सब्सक्राइब करता हूँ दोस्तों अगर आप भी अपनी live streaming या फिर अपने वीडियो में इस तरह का घूमता हुआ 3D लोगो लगाना चाहते हो तो आज का वीडियो आपके लिए है लेकिन दोस्तों वीडियो को शूर करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटापट से सब्सक्राइब कर लीजे जिससे की हमारे latest वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें तो चलते हैं अपने PC पर और देखते हैं कैसे हम इस तरह के लोगो को डिजाइन कर सकते हैं यहाँ पर हम आ चुके हैं अपने PC पर यहाँ पर आप देख रहे हो इस साइड मेरा लोगो चल रहा है लोगो घूम रहा है और इस लोगो में आपको चार इमेज़ दिखाई दे रही है तो सबसे पहले इस तरह का लोगो बनाने के लिए हमें चार इमेज़ की जरुवत पढ़ने वाली है तो यहाँ पर आपको चार इमेज़ चाहिए होगी पहली इमेज है आपका लोगो अगर आप लोगो लगाना चाहते हो लोगो की इमेज आपके पास होगी इसके अलाबा image आप use करना चाहो उसे आप use कर सकते हो लेकिन आपको एक चीज का ध्यान रखना है आपकी जो image है वो square shape में होनी चाहिए और साथ ही साथ उसका size 300 by 300 pixel होना चाहिए और उसका format JP easy format में वो image होनी चाहिए तो यहाँ पर माल लीजिए मैं यह बाली image select कर लेता हूँ इस image को मैं save कर लेता हूँ right click करेंगे और save as पर click करेंगे और इस image को अपने PC पर save कर लेते हैं तो यह image हमारी यहाँ पर save हो चुकी है इसका size है 225 by 225 और यह PNG format में है तो बहुत ही आसानी से आप इसके format को भी change कर सकते हो और इसके size को भी change कर सकते हो, image पर आपको right click करना है और open with पर click करना है और इसे paint में open कर लेना है यह image हमारी paint में open हो गई है और paint में आप देखोगे यहाँ पर एक resize का option आता है resize पर click कर दिजे, pixel पर click कर दिजे और यहाँ पर 300 by 300 यह size हमें कर देना है तो हमारा size यहाँ पर change हो गया और अब हम इस image को jpeasy format में save करेंगे file पर click करेंगे और यहाँ पर एक option आता है save as save as पर click करोगे तो यहाँ पर आपको jpeasy format select कर लेना है किसे save कर लेना है अब यह हमारी file 300 by 300 pixel में हो गई है तो यहाँ आप देख रहे हैं मेरे पास 4 images हो गई है एक logo है और 4 image हमारी यह दिख रही है और अब हमें जाना होगा एक website पर इस website का link मैंने वीडियो के description में दे रखा है जैसी आप उस link पर click करोगे आप इस website पर पहुंच जाओ आपको select करना हो वो आप कर सकते हो लेकिन फिलाल हम यहाँ पर select करने वाले है horizontal rotating cube यह आ रहा है horizontal rotating cube इसको select कर लेंगे तो आप देख सकते हो अब यह हमारा है square shape में दिखाई दे रहा है इसके बाद आपको simple upload image पर click करना है और अपनी पहली image upload कर देनी है मान लीजे मैं अपने logo वाली image पहले ले ले लेता हूँ और open पर click कर देता हूँ तो आप देख रहे हो हमारा logo यहाँ आ चुका है अगर आप चाहते हो अलग-अलग side में अलग-अलग images को add करना तो उसके लिए यहाँ पर नीचे देख रहे है option आ रहा है upload other side images side 2, side 2, side 3, side 4 अब मान लीजे side 2 पर मैं दूसरी image लगाना चाहता हूँ मान लीजे मैं यह वाली image लगा देता हूँ live बाली ओके open कर दीजे अब आप देखोगे हमारा 3 side तो हमारा logo चल रहा है और एक side इस तरह की image आ चुकी है तीसरी image भी upload करनी है तो हम कर देते है side 3 side 3 में हम यह वाली कर देते है subscribe, okay एक side में हमारा subscribe आ गया है एक side में हमारा logo आ गया और उसके बाद side 4 अब side 4 में मान लीजे मैं यह वाली image कर देता हूँ side 4 मैंने यह कर दी जो भी speed आपको चाहिए वो speed आप यहां रख सकते हो अब आप देख रहे हो हमारे logo की speed कम हो चुकी है उसके बाद यहां से आप frame rate भी set कर सकते हो अभी जो frame rate है मान लीजे मैं यहां पर 30 fps कर देता हूँ तो यहां पर आप देख रहे हो logo काफी बड़िया लग रहा है और यहां पर जो background है वो black color की background यहां लगी हुई है आप चाहो तो इसकी background को change भी कर सकते हो किसी भी color में हैं आपर background आप select कर सकते हो लेकिन हम इसकी background को transparent रखने वाले हैं तो transparent का option आ रहा है इसके आगे आपको tick कर देना है इसकी background remove हो जाएगी बस इसके अलावा आपको कुछ करना नहीं है सब कुछ तयार हो गया उसके बाद आपको download GIF पर click कर देना है तो अब हमारा logo पूरी तरह से तयार हो चुका है और अब हम इसे अपने OBS studio में लगा के देखेंगे इसे आप अपने वीडियो में भी लगा सकते हो जब आप वीडियो एडिट कर रहे हो तो वहाँ पर भी आप इसको add कर सकते हो मैं इसे OBS में लगा के आपको दिखा देता हूँ अब हम आ चुके हैं अपने OBS studio में OBS studio में घूमता हुआ logo आपको add करना है browse पर click कर दीजे अब यहाँ पर जो logo अभी हमने बनाया है उसे यहाँ से select कर लेंगे open कर देंगे और इसके बाद loop का option आ रहा है इस box पर tick कर देंगे इसके बाद ok कर दीजे अब आप देख रहे हो यह logo हमारा यहाँ पर आ चुका है जो logo अभी हमने बनाया था वो यहाँ पर आ चुका है आप इसके size को छोटा बड़ा जैसे भी आपको करना हो वो आप कर सकते हो size को छोटा करना है इस तरह से कर सकते हो बड़ा करना है बड़ा भी आप कर सकते हो इस तरह से इसे कहीं भी हम fix कर सकते हैं इसे आप आप अपने वीडियो में भी लगा सकते हूज मालीजी आप को वीडियो रिकॉर्द कर रहे हैं जब वीडियो Edit कर दो कर दो कर दो